क्या Ayodhya Ram Mandir और cm yogi को बम से उड़ा दिया जाएगा? खबर तो सुनी होगी आपने, लेकिन आपको इसके पीछे की सच्चाई नहीं पता होगी, इसलिए आप gyan ke andhe हैं। क्या है इस मामले की पूरी सच्चाई? बने रहे इस वीडियो में जानने के लिए, नहीं तो आप भी gyan ke andhe हैं। किसने धमकी दी है राम मंदिर और cm yogi को बम से उड़ाने की? कौन है वो शख्स? कुछ दिन पहले भारतीय किसान मंच एवं भारतीय गौ सेना परिषद एन जी ओ के अध्यक्ष देवेंद्र तिवारी को एक ईमेल के जरिए एक धमकी मिली थी, जिसमें राम मंदिर, cm yogi और एस टी एफ के चीफ को बम से उड़ाने की धमकी दी गई थी। देवेंद्र तिवारी ने दावा किया था कि ईमेल भेजने वाले ने खुद को पाकिस्तान खुफिया एजेंसी I S I का एजेंट बताया था और इस ईमेल के बाद हमारी पुलिस और अदर एजेंसीज हरकत में आ गई थी। अब आप यही सोच रहे होंगे कि धमकी पाकिस्तान से मिली है तो जरूर किसी टेररिस्ट या किसी एजेंसी ने दी होगी वहाँ की, तो फिर आप gyan ke andhe हो। अब तक इस मामले में दो लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। बुधवार तीन दिसंबर शाम को आरोपी ताहर सिंह और ओम प्रकाश मिश्रा को लखनऊ से गिरफ्तार किया गया है। आरोपियों के कबूलनामे के अनुसार देवेंद्र तिवारी ने खुद ही ये साजिश रची थी। देवेंद्र तिवारी ने सुरक्षा पाने के लिए और बड़ा नेता बनने के लिए खुद ही धमकी भरा मेल भिजवाया था। पूछताछ में पता चला देवेंद्र तिवारी ने अपने social media handler Tahar Singh और पर्सनल सेक्रेटरी ओम प्रकाश मिश्रा से धमकी भरा मेल फर्जी ईमेल I D से भिजवाया था। मेल भेजने के लिए दोनों को दो नए फ़ोन दिए गए थे और मेल भेजने के बाद फ़ोन को जला दिया गया था। देवेंद्र तिवारी ने सोशल मीडिया पर हाईलाइट होने के लिए, सुरक्षा पाने के लिए ये पूरा नाटक रचा और फर्जी ईमेल भिजवाकर पुलिस स्टेशन में शिकायत भी दर्ज कराई। और इस मामले के मास्टरमाइंड देवेंद्र तिवारी अभी तक फरार हैं। देख रहे हैं आप कितना दिमाग लगाया देवेंद्र तिवारी ने, इसलिए मैं आपको कह रहा था कि पूरी वीडियो देख के जाएं ताकि आप भी gyan ke andhe ना रहें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। आपसे फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, जब तक gyan ke andhe मत बनो।